मुंबई में आज बहुती तेज आंधी तूफान आप पीछे से नजारा देख रहे हैं ये साइकलोन बहुती बड़ा साइकलोन आया है और मेरा जो घर है वो सी वीव है समुद्र दिखता है पीछे से तो जिसके विजे से इसका एफेक्ट काफी आ रहा है तो मेरे को ऐसा कि खोल दू तो ये पूरा उड़ जाएगा तो विंड बहुत ज्यादा है तो लेकिन मेरे को ये बड़ा खुशूरत लोकेशन लगा इसलिए मैंने सुचा कि आज एक वीडियो और बनाना चाहिए तो आज मैं बात करूंगा लुब्रिकेंड ओयल की नोटो की बरसात वाला धन्दा लुब्रिकेंड ओयल ये मेरे ख्याल से तेरवा मेरा वीडियो रहेगा तेरवा पार्ट रहेगा आजकल का जो लुब्रिकेंड ओयल है बड़ा ही इसमें हाकार मचा हुआ है रेट के लिए तो कोई कहता इतने में मिलता है कोई कहता इतने में रेट मिलता है तो मार उसमें आप दो तरह का आइल यूज कर सकते हैं, एक तो होता है इंजन आइल और एक होता है री साइकल आइल, री साइकल आइल को वैक्यूम आइल भी बोलते हैं, फिल्टर आइल भी बोलते हैं, और कई चीज बोलते हैं, उसको दो तीन नामों से बोकारते हैं, होता हुई ह वो होता क्या है कि जो waste oil होता है उसको उसको machine में process करके plant में process करके उसको recycle करते हैं तो उसमें जो वो दम रहता है जो main जो 500 जो number होता है base oil से additive मिला करके वैसा तो नहीं रहता है फिर भी लोग उसमें थोड़ा बहुत तोदम रहता ही है, फिर भी लोग उसको यूज करते हैं हेड्रोलिक ओयल में उसको आप आराम से यूज कर सकते हैं क्योंकि वह सस्ता होता है, उसमें कोई दिक्कत थे हैं लेकिन जो engine oil है उसमें भी बहुत से लोग engine oil भी भरके बेशते हैं क्योंकि वो सस्ता रहता है, customer सस्ता मांगता है डिमांड सस्ते की आ रही है तो आज मैं recycle oil के बारे में आपको मैं बताने जा रहा हूँ recycle oil क्या है? कि ये आपको दो तरह से आता है एक थोड़ा smell आती है उसमें और एक हलकी smell आती है तो मुश्टी लोग जो हलकी smell आती है वो oil लेना पसंद करते हैं और वो सस्ते में मिल जाता है compared to engine oil, 25 से 50 रुपए वो सस्ता रहता है और rate का मैं इसलिए जिक्रें नहीं करूँगा क्योंकि rates काफी उतार चढ़ा हो रहे है पिछले चार पाल में जब आप मुझसे उसका rate पूछेंगे उस तारीक का rate पूछेंगे तो वो rate मैं वाटसप पे दे दूँगा आपको तो recycle oil एक hydraulic oil में यूज़ कर सकते हैं जो already ये काम कर रहे हैं उनको अच्छे तरीके से मालूम है और कुछ ओल बाइक के लिए engine oil में भरते हैं और कुछ machine oil में यूज़ कर लेते हैं तरह तरह oil का बहुत यादा यूज़ है हर तरह से अलग-अलग तरीके से लोग oil का यूज़ करते हैं पहला गाड़ियों में फिर है हाइडोलिक में GCB पकलान हो गया हाइडोलिक जहां पर लगता है ये आपका एक्सकेलेटर वेगरा होता है और भी जो हाइडोलिक जहां पर रहते हैं वहां तो आप बड़े आराम से उस कर लो और लिकिन जो ये काम करता है जो और बेस्ता उसको रिसाइकल ऑईल के बारे में अच्छी तरह मालू है वो थोड़ा सस्ता रहता है इसलिए वो बिकता है मार्जिन आपको उसमें कम मिलेगा लिकिन उसका फ्लो जाता रहता है आपको जितना भी चाहिए मैं रिसाइकल ऑईल दे सकता हूं पहले मैं उसमें इंटरेस्ट नहीं रखता था लेकिन जबसे डिमांद ज़्यादा आने लगी किसार मेरे को सस्ता वाला ऑईल चाहिए इसलिए मैं यह वीडियो ले करके आया हूं इसके पहले वाले जो वीडियो थे मेरे वो सब ब्रांडेट थे, नॉन ब्रांडेट थे, उसके बारे मैं बताता था, और लोग न लिया भी है, और लोग बेशते हैं उसको, लेकिन ये जो है, आज मैं रिसाइकल ओयल की ही, के परपस में मैंने ये वीडियो बनाया है, कि आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, जो भी जिसको भी चाहिए ओयल, वो मेरे से वार्सव पर कॉंटेट करके, उससे रेट रह सकते हैं, उस समय क्या रेट रहता है, पांट-दस रुपाई उदर, जो भी रेट रहेगा, इस समय लगबग है, असी, पचासी रुपया, पचासी रुपया, इस तरह से रेट चल सिस्टम रहता है, ट्रास्वोर्ट तभाड़ा आपको देना रहता है, ओल इंडिया डिलेवरी रहेगी मुंबाई से, तो आपको जिसको भी आपको जरुवत है, सस्ते ओयल, रिसाइकिल ओयल, वो मुझसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं, तो मेरा स्क्रीन में नमबर रहेगा, आ आप वहाँ पर मेरे को वाट्सअप कर सकते हैं, लेकिन भूल करके भी आप कमेंट सेक्शन में अपना मोबाईल नमबर मत दीजे, मैं इसके पहले वाले वीडियो में भी और वीडियो में बता चुका हूं, कि हैकर्स आपको फोन करते हैं, आप वहाँ नमबर डालते हो, व इसका बिल्टी होता है, रिक्वायर होता है, तो आप चीटरों से बचने के लिए, फ्रॉड लोगों से बचने के लिए, कमेंट बॉक्स में भूल करके भी अपना नमबर ना दीजे, ये आपको हाँ जोड के गुजारिश है, फिर आप मेरे को फोन करेंगे कि सर आपका आदमी आया, वो ले गया, ये ले गया, वो सब गलत बाते हैं, आप मेरे नमबर पे नमबर देख करके मेरे को फोन करिए, मेरे को वाटस अप करिए, और मैं उसका जवाब दूँगा, मैं ही रेट दूँगा, कमेंट बॉक्स में अपना भूल के भी नमबर मत दीजे, हो सक करिए, मैं आपको ओयल दूँगा, आपको जो भी जिनुएन होगा रेट, वो कम मार्जिन में रख करके आपको ओयल देगे, आपका काम चलता रहेगा, अगले वीडियो तक के लिए, मैं आपको अगला वीडियो जो आएगा, वो किस सब्जेक्ट पे रहेगा, वो आने वा जै हिंद, जै भारत, नमस्कार